सुगर चाहे 300 हूँ या फिर 400 सुगर चाहे 20 साल पुराना हूँ या फिर 30 साल पुराना हूँ ये एक पत्ता रात को इस त्रहें से लगा लो और इस सुगर रोग को हमेशा के लिए जड़ से खतम करतों नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वरियों में हम आपको सुगर रोग का एक ऐसे इलाज के बारे में आपको बताएंगी दोस्तों यदि आप इस नुस्खे को अपनाते हैं और इसका हर रोज परियोग करते हैं तब आपकी ये बीमारी हमेशा हमेशा के लिए बिलकुल जड़ से खतम हो जा किसी की किडनी खराब हो गई है किसी को ब्लड प्रेसर की बीमारी है कोई पेट के रोगों का सामना कर रहा है यानि इस बीमारे के कॉम्पलिकेशन बहुत आदिक हैं दोस्तों इसको साइलेंट की लड़के नाम से भी जाना जाता है ये एक ऐसी बीमारी है और इसका एक ही आज है कि आप इसको हमेशा कंट्रोल में रखें लेकिन दोस्तों आज की सुर्य में जो दिन्चरिया और जो नुस्खा मैं आपको बताऊंगा उससे आपका सुगर बिलकुल सही हो जाएगा दोस्तों चाहे आज आपका सुगर 300 हो 400 हो कितने भी साल पुराना हो 20 साल 30 साल य खाने के बाद कराएं रात को कराएं सुबे दिन में कराएं जिस टाइम मर्जी कराएं आपको हमेशा आपना सुगर बिलकुल सही मिलेगा लेकिन आपने इस दिन्चरिया का हरोज पालन करना है और इस नुस्खे को अपनाना है दोस्तों इतना काम तो आपको करना ही करना प अपनानी है आप ये बात सोच लो यनि कि अगर मैं बात करूँ एक महीने में एक से दो दिन अगर आप छूट जाएं इस दिन चरिया को भंग कर दें कोई दिक्कत नहीं लेकिन आपको मैक्सिमुम दिन अपनानी ही अपनानी है यदि आप इस सुगर की बिमारी से बचना चाह कर रात को एक गिलास पानी में विगो कर रख देनी है और सुबह बासी मूँ सबसे पहले आपने इस पानी को पी लेना है और इन कलोंची और मेती दाना के बीजों को भी चवा चवा कर खा लेना है सबसे पहला काम उसके बाद आपने तीन से चार गिलास पानी पीना है उसक करने के बाद आपको हलका हलका वयाम करना है आपको वयाम में मंडू का आसना आपने जरूर करना है इसको आपने सामिल ही सामिल करना है इसके इलावा अनलोम विलोम और कपाल भाती भी आपने करने है इसके साथ में मंडू का आसना आपने जरूर करना है और इसके साथ में दो सबी जगेंं आप दबा कर देखें, जहां भी आपको दर्द हो, वही आपका point है, उससे आपकी penkirias insulin का श्त्राव करती है, यनि आपने वो दबाना ही दबाना है, जब भी आपको free time ले, आपने दिन में 2-3 बार ये काम करना है, ये आपने दोनों हाथों में, और आपके दोनों पैरों में भी ऐसे ही point है मैं आपको यएस जैसे वीडियो में आप देख रहे हैं वो आपने point आपने दबाने आप सिलाइन पर दबा कर देखें जहां आपको दर्ध हो आपका वो ही point है अब ये काम हो गया आपने ये काम हरोच करना है आपने साधा भूजन करना है और दोस्तों आपने गेहूं की रोटी नहीं खाने है दोस्तों आपने क्या करना है कम से कम साथ अनाज लेकर उनको पिसवाना है और उस आटे की रोटी आपने दोनो टाइम खानी है उस अनाज में बनाना कैसे हैं उसमें आपने गेहूं लेना है चना लेना है बाजरा लेना है मक्का लेना है जों लेनी है जवार लेनी है और सोया भी लेनी है यनि साथ अनाज लेकर आपने पिसवाने हैं और इस आटे की रोटी आपने हर रोज खाने हैं सुबे दोपहर स्या को जब भी आप खाना खाएं तब आपने इस आटे की रोटी का ही सेवन करना है और इसके साथ में आपने ये नुस्खा पनाना है जो अभी मैं आपको बता रहा हूँ अब इससे होगा क्या दोस्तो इससे होगा क्या आपका सुगर आ चाहे 200 हो या फिर 400 वो बिलकुल नौरमल बाजाएगा और दोस्तो आपके पूरे सरीर की कमजोरी आपके सरीर में कहीं भी कमजोरी है वो बिलकुल जड़ से खतम हो जाएगी यानि आपके सरीर की हर कमजोरी का भी इलाज है इनुसका इसके साथ में दोस्तो जो इस सुगर बीमारी के कॉम्प्लिकेशन है आप उन से बच जाएगी आपको कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगा इसके साथ में आपकी आँखों की रोशनी बढ़ जाएगी आपकी आँखों से भी चस्मे को उतारने का काम करेगा आपकी आँखों की रोशनी को बढ़ाकर आपकी आँखों से चस्मे को उतार देगा दोस्तो इ तो आप जानते ही हैं कि जब आपके इसरी में रोगों से लड़ने की सकती आदिक होगी तब आपको बहुत रहे की वीमारिया नहीं लगेंगी अब जानते हैं उस एक पत्ते के बारे में उस एक पत्ते के कमाल के बारे में दोस्तो ये है आग का पत्ता दोस्तो आग को मधार आकडा और आक के नाम से भी जहना जाता है और यह दोस्तो हर जिगह आपको कहीं भी खर्पतवार में खड़ा हुआ मिल जाता है सड़क के किनारे, कहीं भी यानि फिरी का इलाज है दोस्तो आपने क्या करना है इस एक पत्ते को तोड़ना है और रात को जब आप सोएं उससे पहले आपने अपने पैर पर इसको उल्टा करके बांद देना है जैसे कि यह हमने बांद देना है उल्टा करके आपने बांद देना है और उसके बाद किसी डोर की साहित इसको बांद कर उपर से अपने सोक्स डाल देनी है और रात को दोनों पाउं पर ऐसे बांद कर सो जाना है और सुबे आपने इसको निकाल देना है हर रोज आपने रात को सोते समय यह काम करना है और दोस्तों आप देखेंगे कि आपका सुगरोग बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा और दोस्तों आपने करना क्या है इस तरीके से आप इसको continue रखें और आप देखेंगे दोस्तों कि आपका सुगर रोग बिलकुल सही हो जाएगा आपको दोबारा से इस सुगर की विमारी के लिए दवाईयों का सेवन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी इतना चमतकारी है ये नुस्खा तो दोस्तों देर किस बात की हैं आप भी आज ही अपने घर पर इस नुस्खे को बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने सुगर रोग से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पाएं तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहें धन्यवादू